नमस्कार दोस्तों, welcome to our one day exam classes. देखिए, allahabad highcourt ने अपनी official answer key आज जारी कर दी है। 24 तारीख को आज जारी कर दी है। 24 से 28 तारीख तक अपनी आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। तो बहुत से लोग इसको फेंक कह रहे हैं, अभी थोड़ी आपको जानकारी नहीं है, जल्द ही आई है इसकी official answer key, तभी शाम तक आपको जानकारी मिल जाएगी कि आपकी official answer key ही है। तो मैंने ग्रुप सी की आपकी क्लर्क की जो थी जूनियर असिस्टेंट की, उसकी पूरी आपको एक से सौ तक आंसर बता दिए हैं। आप जाइए, प्लेलिस्ट में पड़ा होगा वीडियो, उसको मिलाइए और आयोग ने जो आंसर बताए हम वही आपको आंसर बताने जा रहे हैं। अब ये ग्रुप डी का पेपर है, हमने सी सेट को उठाया है, सी सेट से पूरे एक से लेकर सौ तक आपको हल कराएँगे और बहुत ही सरल पेपर आया था। उम्मीद करते हैं आप लोग नब्बे से ऊपर होंगे तभी आप लोगों का सिलेक्शन होने वाला है इसमें। अब आप लोग बताइएगा आपके कितने नंबर आ रहे हैं इसमें। तो फेंक कहने से अच्छा है कि आप लोग चैनल से हमारे जुड़े हुए हैं, तो आपको गलत जानकारी हम क्यों देंगे। सबसे बड़ी बात है कि हम आपको जोड़ने जा रहे हैं और आप लोग जुड़िए हमारे चैनल के माध्यम से। onedayexamclasses के नाम से जो चैनल है, इसका सब्सक्राइब की बटन है, इसको आप लोग दबा देंगे तो ये काली हो जाएगी और पल पल की update हमारे चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेगी। क्योंकि अभी इसके बाद अब आपत्ति आप लोग को दर्ज करानी, शायद आप आप लोग के एक दो नंबर बढ़ जाएँ यदि आप लोग सही सही उत्तर को कोई भी साक्ष्य के साथ दे देगा तो कमेंट बॉक्स में कहिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। हम जल्दी आपके चलिए आंसर चालू करते हैं एक से लेकर के सौ तक, और जल्दी जल्दी हम, क्योंकि एक बार हम ये पेपर करा चुके हैं और बहुत ही हमने सटीक आपको आंसर बताए थे। एक या दो क्वेश्चन के अलावा मुझे लगता है कि इसमें से आपके सारे क्वेश्चन जो हमने बताए थे बिल्कुल वही सही हैं। तो पहले नंबर से बात करते हैं, पहले का डी सही है। तो यहाँ पर पूछा गया एक दर्जन पेन की कीमत 180 थी, तो बिल्कुल सही सही अभी तो जा रहे हैं हम लोग। और दूसरे नंबर की बात करते हैं, सरलीकृत कीजिए, दो का जो सही है सी नंबर सही है। और तीसरे नंबर की बात करते हैं तो तीसरे का जो ऑप्शन सही है आयोग के आंसर है, मेरे कोई आंसर नहीं इसमें आपसे बता दे रहे हैं। तो आप लोग का आपत्ति दर्ज कराएँ तो कमेंट बॉक्स में कहिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। हमारा मकसद होता है सिर्फ यही कि आपको सबसे पहले न्यूज़ दें, और मुझे लग रहा है official answer key सबसे पहले मैं आपको देने का प्रयास कर रहा हूँ। तो इसके बाद बात करते हैं देखिए चौथा क्वेश्चन की। हम एक बार क्वेश्चन करा चुके हैं इसलिए थोड़ा क्वेश्चन नहीं पढ़ेंगे और तेजी से करेंगे ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। तो चौथे का बी सही है। और पाँचवें नंबर की बात करते हैं तो पाँचवें का जो सही ऑप्शन है वो बी सही है। तो अभी तक सही है सभी ऑप्शन। और देखते हैं किसमें आपत्ति दर्ज करानी है। छठे का सी सही है, तो ये भी बिल्कुल सही है आपका। और सातवें नंबर की बात करते हैं तो सातवें का जो सही है वो बी पार्ट सही है, तो ये भी बिल्कुल सही ऑप्शन है। इसके बाद बात करते हैं अपने, उम्मीद करते हैं वीडियो को आपने लाइक कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, जानकारी आपको मिलती रहेंगी। और अभी आपके रिजल्ट तक हम आपके चैनल हमारे तक आपको जानकारियाँ देते रहेंगे और बिल्कुल सही जानकारियाँ देते हैं। और आठवें का सी सही है इसमें। और नौ की बात करते हैं, नौवें क्वेश्चन की, नौ क्वेश्चन में ए का सही, ए सही है इसमें। और दस क्वेश्चन की बात करते हैं दसवें की, तो दस का सी सही है। और ग्यारह नंबर की बात करते हैं तो ग्यारह का जो सही है वो डी सही है। और बारह नंबर में जो सही आपका ऑप्शन है बारह का सी सही है, तो बिल्कुल सही जा रहे हैं अभी तो। और तेरह नंबर की बात करते हैं तो डी सही है, तो इसमें मुझे लगता है कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और चौदह नंबर की बात करते हैं तो चौदह को जो सही है वो बी सही है ऑप्शन आपको। और पंद्रह की बात करते हैं तो पंद्रह का सही है डी, उपयुक्त तो सभी जो हमने आपको बताया था कुछ लोगों को इसमें संभावना थी गलत होने की, तो ये बिल्कुल सही है आपके चारों ऑप्शन इसके सही हैं। सोलह नंबर की बात करते हैं तो सोलह का बी सही है।
और सत्रह का जो सही है वो है आपका बी नंबर सही है। इसके बाद जो आपके ऑप्शन है अठारह नंबर का, अठारह का जो सही है वो सी नंबर सही है। और उन्नीस नंबर की बात करते हैं तो उन्नीस का जो सही है वो है सी नंबर सही है। तो ये आपके टोटल उन्नीस क्वेश्चन हो जाते हैं और जल्दी जल्दी हम करते हैं आपके क्वेश्चन को। बीस का बी सही है और इसके बाद बात करते हैं इकतीस नंबर की, तो इकतीस का जो सही है लागत मूल्य, इक्कीस का जो सही है वो ए ही सही है आपका। और बाईस नंबर की बात करते हैं जो आपसे औसत पूछा गया था तो बाईस का बी सही है। और ते, तेईस नंबर की बात करते हैं तो तेईस का जो सही ऑप्शन है वो है ए, चार बटे आठ मैंने आपको बताया था, चार बटे आठ इसका सही आंसर होगा। और इसकी मेरिट बहुत ज़्यादा हाई जाने वाली है, आपको उम्मीद बता दें चौरानवे पंचानवे सभी लोगों के नंबर आ रहे हैं, ये आपको बता दे रहे हैं कमेंट क्योंकि बहुत ज़्यादा आ गए थे पहले से ही चौरानवे पंचानवे। और जिसमें जिसके ऑप्शन गलत हो जाएंगे, मुझे लगता है कि नब्बे से नब्बे बानवे भी जिसके होंगे, हम उम्मीद करते हैं कि उसका सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेरिट जाती है। 200 नंबर ये प्री है, इसके बाद मेंस होगा, 200 नंबर में से एक सौ छियानवे जनरल की मेरिट जाती है। आप समझ लीजिए एक गलती आपको कितना पीछे ले जाएगी इसमें। तो बहुत ही ज़्यादा ये पेपर आपका डिफिकल्ट है क्योंकि इसमें आपको सब कुछ सही करना है। पेपर सरल है, इसका मतलब ये है कि आपको पूरे सौ में सौ मतलब निन्यानवे करिए तब जाके आपको सिलेक्शन के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि अभी प्री में मेंस में जाना है आपको। अब मेंस में जिसने थोड़ा सा डाउन हो गए तो वो प्री का जितने भी नंबर लाए कोई दिक्कत नहीं, वो भी चला जाएगा। तो चौबीस नंबर की बात करते हैं तो चौबीस का जो सही है वो डी नंबर सही है। और पच्चीस का जो बात करते हैं, पच्चीस का जो है वो ए नंबर सही है, तेरह बटे बारह सही है। और छब्बीस जो उत्तर ना दे सके बी नंबर। सत्ताईस नंबर की बात करते हैं, सत्ताईस का सी सही है। और अट्ठाईस नंबर की बात करते हैं, अट्ठाईस का सही है बी भक्ति। और उनतीस नंबर की बात करते हैं तो उनतीस का सही है ए भूतकाल। और तीस का सही है आपका सी नंबर। और इकतीस का सही है आपका, इकतीस का जो सही है बी नंबर सही है व्यक्तिवाचक संज्ञा। और बत्तीस नंबर की बात करते हैं, इसमें आपका काला अक्षर भैंस बराबर जो आपका था वो ए सही है। और बत्तीस तैंतीस नंबर की बात करते हैं, तैंतीस का सही है डी, उपविराम का निशान ये होता है, मैंने आपको बता दिया था। और चौंतीस नंबर की बात करते हैं, चौंतीस का सही है सी। तो अगर आपने सी की नहीं देखी क्लर्क लेबर की तो उसको हमने डाल दिया एक से लेकर सौ तक, उसको मिला लीजिए। और लगभग जो हमारी मेरिट थी पचहत्तर से अस्सी जितनी हमने आपको बताई थी, जनरल के लिए छिहत्तर से अस्सी तक वाले अपने आप को सेफ समझेंगे। और ओबीसी आपके, वो भी अपने का ओबीसी और जनरल लगभग एक ही है, समझिए सी में जनरल और ओबीसी को एक ही मार्क लाने पड़ेंगे, तो यही है। और सबके इतने इतने आ रहे हैं। अब आप लोग बताइएगा अपने आंसर। चौंतीस नंबर की बात करते हैं, चौंतीस का सही है सी नंबर। और पैंतीस, देखिए हाँ चौंतीस में कुछ लोग कहते हैं कारक छः प्रकार के नहीं होते, कारक आठ प्रकार के होते हैं। और पैंतीस का जो सही है, पैंतीस का ऑप्शन सही है ए नंबर सही है, अजंत होता है, ये आपका व्यंजन संधि होती है। संकीर्ण में सम सही है इसमें।
छत्तीस का जो सही है बी नंबर और सैंतीस जो सही है आपका सैंतीस का सही है डी नंबर सही है तो बहुत मोटा था। तो अड़तीस नंबर की बात करते हैं, अड़तीस का जो सही है वो बी नंबर सही है, संख्यावाचक सही है। उनतालीस की बात करते हैं, उनतालीस में जो सही है उनतालीस और चालीस दोनों में बी भी सही है, मतलब कि इसमें तीन सही है आपका ऑप्शन और इसमें बहुभाषी सही है। और इकतालीस की बात करते हैं, इकतालीस का जो ऑप्शन सही है आपका बी नंबर सही है, डी नंबर सही है सॉरी, तो ये विस्मय बोधक है आपका। और बयालीस नंबर में आ सही है और तैंतालीस नंबर में आपका जो सही ऑप्शन है वो है, तो तैंतालीस का देखते हैं, तैंतालीस का सी सही है आपका, ते सही है। और चौवालीस नंबर की बात करते हैं, चौवालीस का जो आपका है पूछा गया है तो इसका जो ऑप्शन सही है वो है डी नंबर सही है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, हमें लगता है कि आपत्ति नहीं दर्ज हो सकती है और आपत्ति के लिए क्वेश्चन भी होना चाहिए, लेवल के होने चाहिए। तो पचहत्तर पैंतालीस की बात करते हैं, पैंतालीस का सी सही है, दुल्हनिया सही है इसमें। और अक्ल बड़ी या भैंस की बात करते हैं तो इसमें जो सही है छियालीस नंबर का सी सही किया आयोग ने, और सैंतालीस का आयोग ने सही किया है बी नंबर, निरीक्षण सही है। और अड़तालीस में आपका सही है आपका डी, और इसके बाद सी सी दो सही है आपके, तो दो में आप लोग इसमें सी सी, इनमें से कोई नहीं सही है। और सॉरी इसमें से स्थिर सही है, सॉरी इसमें स्थिर सही है और इसमें भी आपका स्वास्थ्य कैसा हो, तो बिल्कुल सही जितना हमने बताया था वही सब आंसर जा रहे हैं और सबके ऐसे ही जाएंगे क्योंकि सब लोगों ने, और मुझे लगता है कि बहुत लोगों के नंबर नब्बे से ऊपर आने वाले हैं। तो इक्यावन नंबर की बात करते हैं, तो इक्यावन की बात आपको करते हैं तो इक्यावन का जो सही है सी नंबर सही है, चेन्नई सुपर किंग ने जीता है। और मैंने पूछा था इसमें शतक किसने मारा, चेन्नई सुपर किंग ने फाइनल में पहुंच करके शतक चेन्नई की टीम से किसने मारा, तो आप लोगों ने, कुछ लोगों ने नहीं बता पाए थे। बावन नंबर की बात करते हैं, जो बावन का सही है वो सी नंबर सही है, आगरा सही है। और तिरपन नंबर की बात करते हैं तो तिरपन का जो सही है वो डी नंबर सही है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और चौवन की बात करते हैं, चौवन में बी सही है, जवाहरलाल नेहरू। और पचपन का जो सही है वो सही है बी नंबर, डॉलर सही है। और छप्पन नंबर की बात करते हैं तो छप्पन का जो सही है वो सी सही है और इसका सही है बी, तो सत्तावन का बी, एकता की मूर्ति गुजरात में है, स्टैचू ऑफ यूनिटी जिसकी बात करते हैं। और अट्ठावन नंबर की बात करते हैं, एक लीप ईयर्स में उनतीस दिन होते हैं। और फिफ्टी नाइन, अट्ठावन का देख लेते हैं, सी और बी सही है, इसका मतलब ये मछली सही है, इसमें जलीय प्राणी सही है। और साठ नंबर की बात करते हैं, साठ का डी सही है, तो इसमें से कोई नहीं, इसमें अक्षय कुमार थे आपके जो रोल अदा किया था। और इकसठ नंबर की बात करते हैं, इकसठ का सी सही है, शतरंज के खिलाड़ी सही है इसमें। और बासठ नंबर की बात करते हैं तो बासठ का जो सही ऑप्शन है वो है सी। आयोग के आंसर है। एक बार हम प्रश्न पत्र आपको दिखा चुके हैं, आप लोग ने प्रश्न पत्र दिया है इसलिए हम तेज़ी से चल रहे हैं। आप लोग ये ना सोचेंगे कि बहुत तेज़ी चल रहे हैं हम, प्रश्न आपको दिख रहा हो तो वीडियो को पुश कर लीजिएगा अगर कोई दिक्कत हो तो आपको। तिरसठ का जो सही है वो डी नंबर सही है, बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह है।
और चौंसठ नंबर की बात करते हैं, चौंसठ का बी सही है, सुनील अरोड़ा सही है। और पैंसठ नंबर में जो आपका ऑप्शन सही है वो डी सही है, प्रयागराज में आपका जो लगने वाला कुंभ। और छाछठ नंबर की बात करते हैं, छाछठ का सी सही है और इसके बाद इसका बी सही है, तो ये दोनों आपके सही हैं बिल्कुल से। और अड़सठ नंबर की बात करते हैं, अड़सठ का सी सही है और इसमें भी आपका जो ऑप्शन सही है वो सी सही है। अटल बिहारी वाजपेयी की मृत्यु सोलह अगस्त को हुई थी, तो ये भी बिल्कुल सही है। इसके बाद सत्तर नंबर की बात करते हैं, सत्तर का ए सही है, एयर मैंने आपको बताया था एयर ऐप है। और इसके बाद इकहत्तर का जो सही है वो रिलायंस जियो सही है, इकहत्तर का सी सही है। और बहत्तर का सही है आपका ए नंबर, हॉकी से संबंधित है, चक दे इंडिया फ़िल्म। और तिहत्तर नंबर का जो आपका ऑप्शन सही है, तिहत्तर का डी सही है और इसका सी सही है, मोहनदास करमचंद्र गांधी, तो बिल्कुल सही है। पचहत्तर नंबर में जो ये पत्तियाँ बनी है ना, ये आपके नीम की पत्तियाँ हैं, बिल्कुल सही है, इसका कोई ऑप्शन नहीं सही है। अब आपके धीरे से क्वेश्चन पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश के बचते हैं, इसको भी हम आपको सॉल्व करा देते हैं। टोटल आपके एक से लेकर सौ तक आयोग के आंसर हैं। छिहत्तर नंबर में पहुँचते हैं हम लोग। छिहत्तर का जो सही है वो सिंपल पास्ट टेंस है, पहला सही है। और सतहत्तर नंबर की बात करते हैं, सतहत्तर का जो सही है ए नंबर सही है। अचीव जो है ये वर्ब है, नॉट एडजेक्टिव, वही पूछा हुआ है इसमें। अठहत्तर नंबर की बात करते हैं, अठहत्तर का जो सही है वो है डी नंबर सही है, तो ये आप लोग सही कर लीजिएगा, बिल्कुल सरल था और इसमें कोई संभावना नहीं, मुझे लगता है किसी में आपत्ति आप दर्ज भी नहीं करा सकते हैं। यदि आपको फिर भी लगता है तो कमेंट बॉक्स में कहिएगा। अभी तक जितने क्वेश्चन हुए तो मुझे नहीं लग रहा है किसी में आपत्ति दर्ज कराने लायक हैं। सेवेंटी नाइन के नंबर की बात करते हैं, सेवेंटी नाइन का बी सही है, बनाना सही है। और इसके बाद बात करते हैं अपने हम अस्सी क्वेश्चन की ओर, तो अस्सी का जो आंसर सही है वो है सी नंबर सही है, तो ये पियानोज होता है, बिल्कुल सही है। एट्टी नंबर, एट्टी वन की बात करते हैं तो डी नंबर सही है और ये पी बिल्कुल सही। एट्टी टू की बात करते हैं तो एट्टी टू में बी सही है, टू का प्रयोग होगा, hint he went to school, ये बचपन से पढ़ते चले आ रहे हैं। तिरासी नंबर में जो आपका सही ऑप्शन है वो है सी नंबर, तो ये state of being correct of, ये बिल्कुल सही है, एक्यूरेसी मतलब। और आपका जो इसमें देखिए एज स्लो होगा यहाँ पर, टॉर्टाइज का मतलब, और इसमें क्वेश्चन नंबर आपका ये दिख नहीं रहा है, ये इसके बाद होगा आपका बयासी नंबर है, तो बयासी का जो सही है वो बी नंबर और तिरासी का सही है सी नंबर सही है, तिरासी का सी सही है। तो तिरासी का देखते हैं इसमें क्या आंसर लगा हुआ है, तिरासी का सी लगा हुआ है और तिरासी का सी अगर लगेगा ये तो बोतल तो ये गलत हो जाएगा, फिर B O double T L E, तो ये तिरासी कैसे हो सकता है। इसका तिरासी का आयोग ने आंसर जो दिया है वो सी दिया हुआ है, तो ये तिरासी ही है ना, तो ये आपका इसके बाद चौरासी पचासी हो गया है, तो हम लोग गलत देख रहे हैं। सबसे पहली बात तिरासी का सी है, यहाँ से देखते हैं तिरासी का सी, और इसके बाद ये चौरासी नंबर है, चौरासी का जो सही है वो ए नंबर सही है स्लो, और पचासी का जो ऑप्शन सही है आपका तो पचासी का डी तो ये सही है डी। तो वही हम थोड़ा आंसर इधर उधर देख लिए थे तो आपको दिक्कत हो गई थी, इसके लिए सॉरी आप लोगों के लिए। छियासी नंबर की बात करते हैं, छियासी का जो सही है आपका वो ए सही है, प्लेट सही है। और सत्तासी नंबर की बात करते हैं तो सत्तासी का जो सही है वो डी नंबर सही है, माई सिस्टर होगा। आपका ब्रदर का जो लिंग परिवर्तन होगा तो सिस्टर हो जाएगा। और इसके बाद बात करते हैं आपसे अट्ठासी नंबर की, तो अट्ठासी का सही है आपका a an apple a day keep doctor away, ये आपका मुहावरा भी है, आपका प्रोवर्ब जिसे कहते हैं। एट्टी नाइन का नंबर, एट्टी नाइन का जो आंसर है वो ए है, करेक्शन इस प्रकार से सही लिखा जाएगा। और इसके बाद नाइन्टी नंबर की बात करते हैं, नाइन्टी का जो सही है आपका आंसर वो है सी नंबर, तो गो सही है इसमें। अब अब इसके बाद नाइन्टी वन की बात करते हैं तो नाइन्टी वन का बी सही है, स्ट्रॉन्ग सही है। और नाइन्टी टू की बात करते हैं तो नाइन्टी टू का जो सही है वो ए सही है। तो प्लीज़ गिव मी, यहाँ तक आपके टोटल कंप्लीट हो जाते हैं नाइन्टी टू। अब इसके बाद बात करते हैं हम लोग नाइन्टी थ्री की, राइट फुल फॉर्म नाइन्टी थ्री का जो सही है वो सी नंबर सही है। और इसके बाद आपका बात करते हैं नाइन्टी फोर नंबर की, तो नाइन्टी फोर का बी सही है इसमें, तो कोई दिक्कत नहीं है अभी तक, तो मुझे लगता है कोई आपत्ति वाले नहीं मिले हैं। और नाइन्टी फाइव नंबर की बात करते हैं तो इसमें बी सही है, कैट का फिल आपका होता है, इससे संबंधित है। और नाइन्टी सिक्स के नंबर की बात करते हैं इसमें डी सही है, ऐड इंजरी टू इंसल्ट मैंने आपको बताया था इसको। और मुझे लग रहा है जिसने हमने आपको आपको देख लीजिए जा करके ग्रुप सी का, ग्रुप डी का जो भी पेपर है अभी जो हम सॉल्व करा रहे हैं, और आयोग से पहले हमने इसके आंसर की दी थी, हमने उसमें लिख के दिया था कि सौ परसेंट से ऊपर हमारे आंसर की सही है, बिल्कुल वही आंसर आपके इसमें जा रहे हैं। नाइन्टी सेवन नंबर की बात करते हैं, नाइन्टी सेवन का बी सही है। और नाइन्टी एट नंबर की बात करते हैं, नाइन्टी एट का ए सही है। और इसके बाद 99 नंबर की बात करते हैं तो 99 का जो सही है वो बी सही है। और इसके बाद 100 का सही है वो बी सही है। तो टोटल एक से लेकर हमने 100 तक आपको हल करा दिए हैं। और मेरिट का बिल्कुल से अंदाज़ा आपका आपको लग गया होगा, तो लगभग जो मेरिट जाने वाली है आप लोग को ज़रूर ज़्यादा मेरिट लग रही होगी, लेकिन पिछले बार की अपेक्षा इस बार पेपर ठीक ठाक आता, लेवल भी यही था, स्टूडेंट की मात्रा बढ़ी है, पढ़ने वाले की मात्रा बढ़ी है, तो जो लेवल है एग्जाम का वो देखिए सही है। इतना सरल पेपर बनना ही चाहिए, क्योंकि आठ की मार्कशीट आपसे मांगेगा तो पेपर क्या फिर आपका ग्रेजुएट लेवल का बना देगा, तो आठ की मार्कशीट के हिसाब से पेपर बिल्कुल सही था। अब इसकी जो मेरिट है तो मेरे हिसाब से बानवे से पंचानवे के बीच मेरिट जाएगी, पहले की बात कर रहा हूँ मैं। अब देखते हैं इससे ज़्यादा भी जा सकती है और इससे कम तो जाने की बिल्कुल से उम्मीद नहीं है, बिल्कुल से आप लोग मान लीजिएगा। General OBC SC ST सबके लिए बानवे से पंचानवे नंबर अपने आप को सेफ मान सकता है, इससे कम के लिए सेफ नहीं है, क्योंकि इसके बाद मेंस होना है। और टोटल मैंने आपको बताया था एक सौ छियानवे नंबर लाने हैं जनरल को 200 में से, तो जितने इसमें अच्छा कर लेंगे निन्यानवे अट्ठानवे, उतना आप मेंस के लिए और अच्छे तैयार हो जाएंगे। तो आपत्ति के लिए मुझे नहीं लगता कोई क्वेश्चन, अगर आपको फिर भी लगता है तो आप लोग आपत्ति दर्ज कराने के लिए कमेंट बॉक्स में कहिएगा, हम आपकी तरफ से आपत्ति दर्ज करा देंगे। और इसका रिजल्ट जल्दी आने वाला मुझे लग रहा है, बहुत तेज़ी से आयोग काम कर रहा है, तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिएगा, one day examclasses से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आगे वाली जानकारियाँ मिलती रहें। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।